नमस्कार, मैं वानी शर्मा, आप देख रहे हैं Pragati Media. उत्तर प्रदेश के Hathras me duskarm का एक और केस सामने आया है। 6 साल की मासूम के साथ दरिंदगी की गई, इसके बाद मासूम की मौत हो गई। पुलिस ने केस दर्ज कर तत्काल जांच की और एक आरोपी को धर दबोचा और गिरफ्तार कर लिया। हालांकि रेप की एक और घटना के बाद लोगों का आक्रोश एक बार फिर भड़क गया है। मासूम के परिजन ने गांव के मुख्य मार्ग पर जाम किया है। आला अधिकारी मौके पर पहुंचे हुए हैं और लोगों को समझाने का काम कर रहे हैं। इस घटना के बाद यूपी सरकार और यूपी पुलिस एक बार फिर विरोधियों के निशाने पर है। कहा जा रहा है कि पुलिस का खौफ खत्म हो गया है। इस बीच 19 वर्षीय युवती के दुष्कर्म और मौत की जांच को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई हुई है। सुप्रीम कोर्ट यह तय करेगा कि इस केस की जांच एनसीईआरटी के करवाई जाए या केस सीबीआई को सौंपा जाए या नहीं। हाथरस कांड को लेकर योगी सरकार लगातार विरोधियों के निशाने पर है। मायावती ने मंगलवार सुबह ट्वीट किया, वैसे हाथरस कांड को लेकर पीड़िता परिवार के साथ जिस प्रकार का गलत व अमानवीय व्यवहार किया गया है, उससे देश भर में काफी रोष व आक्रोश है। सरकार अब भी अपनी गलती सुधारे, पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने के लिए गंभीर हो जाए, वरना जघन्य घटनाओं को रोक पाना मुश्किल होगा। हाथरस कांड की आड़ में विकास को प्रभावित करने हेतु जातीय व सांप्रदायिक दंगा भड़काने की साजिश का विपक्ष पर लगाया गया है। यूपी का आरोप है कि ये आरोप सही है या नहीं, चुनावी चाल है, यह समय बताएगा। किंतु जनमत की मांग है कि हाथरस कांड के पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने पर सरकार ध्यान केंद्रित करे तो ज़्यादा बेहतर होगा। धन्यवाद। खबरों में बने रहने के लिए Pragati Media को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।